Notice को बिना याद किए और बिना रटे लिखने के लिए हमें टाइप्स ऑफ नोटिस का पता होना बहुत ही ज़रूरी है। तो मैं शॉर्ट में आप लोगों को बता देता हूँ। टाइप वन होता है लॉस्ट एंड फाउंड, ठीक है। आपकी कोई चीज़ खो जाती है उसके लिए आप अपना notice लिख कर एक अपने स्कूल के स्कूल बोर्ड पर लगा सकते हैं, या फिर किसी इंसान की खोई हुई चीज़ आपको फाउंड हुई है तो आप एक notice लिख कर notice बोर्ड पर अपने स्कूल के लगा सकते हैं कि हाँ भाई मुझे ये चीज़ यहाँ पर मिली है, जिसकी भी हो आकर मुझसे ले जाए, या फिर हाँ भाई मेरी ये चीज़ खो गई है, अगर किसी को मिले तो प्लीज़ मुझे लौटा दें। इस टाइप के नोटिस होते हैं। और टाइप टू में इवेंट्स होते हैं। इवेंट्स के अंदर आपका चाहे कोई डांस कंपटीशन हो, म्यूज़िक कंपटीशन हो, किसी भी टाइप का कंपटीशन, या फिर किसी भी टाइप का celebration, birthday celebration, anniversary celebration, या इसके अलावा टूर, किसी भी जगह का टूर हो, या कहीं भी कहीं की भी विज़िट हो, visit to a historical place हो, या फिर विज़िट टू दिल्ली हो, विज़िट टू मुरादाबाद हो, कहीं की भी विज़िट हो, वो स्पोर्ट्स मीट, जो हमारे स्कूल में स्पोर्ट्स मीट होते रहते हैं उसका को, या कोई भी कल्चरल इवेंट, किसी भी तरह का कोई भी कल्चरल इवेंट हो या लिटरेरी इवेंट हो, वो सारे इस इवेंट्स के अंदर आते हैं। थर्ड टाइप है हमारा मीटिंग। मीटिंग के अंदर चाहे किसी के भी साथ मीटिंग हो, चाहे आपका प्रिंसिपल के साथ मीटिंग हो, चेयरमैन के साथ मीटिंग हो, मैनेजर के साथ हो, डायरेक्टर के साथ हो, वो सारे जो है टाइप थ्री के अंदर आते हैं। ठीक है, अब इन तीनों में लिखने में थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस होता है, लेकिन कोई बहुत बड़ा डिफरेंस नहीं होता। और, और अगर आपको सिर्फ एक ही टाइप का आपने सीख लिया तो आप कोई सा भी notice बहुत आसानी से लिख पाओगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा।